अस्सलाम students, welcome to my channel. Sindh Rangers में न्यू जॉब्स के अनाउंसमेंट्स की जा चुकी हैं। आप एडवर्टाइजमेंट वाली ऑप्शन में क्लिक करके यहाँ पर चेक कर सकते हैं। यहाँ पर बहुत से Rank की पोस्ट में ट्रेड के अनाउंसमेंट की जा चुकी है और आप भी खुद के मोबाइल से खुद का अप्लाई कर सकते हैं। आज की वीडियो में आपको कंप्लीट तौर पर गाइड करूँगा कैसे आपने इस रजिस्ट्रेशन फॉर्म ऐसे फिल करना है और किस बॉक्स में क्या एंटर करना है, आपने कहाँ से कैसे अप्लाई करना है और इस एडवर्टाइजमेंट ये जो ऑफिशियल वेबसाइट में दी गई इस एडवर्टाइजमेंट को कंप्लीट रीड करके बताऊंगा आपका प्रोसीजर कैसे चलेगा और इनकी सैलरीज़, इनके टेस्ट, ऑल डिटेल्स से इंशाल्लाह आपको गाइड किया जाएगा और आपको कंप्लीट इन्फॉर्मेशन फ्राहम की जाएंगी ताकि आप भी Sindh Rangers में अप्लाई करके Sindh Rangers का हिस्सा बन सकें। तो कैंडिडेट्स जल्दी से इस चैनल को SCRIBE कर लें और चलें स्टार्ट कर लेते हैं। तो कैंडिडेट सबसे पहले सीखते हैं आपने इस ऑफिशियल वेबसाइट में कैसे आना है। आपने गूगल में ना जो भी आप ब्राउज़र यूज़ कर रहे हो, चाहे मोबाइल पर चाहे पीसी पर, आपने जो सर्च में लिखना है ज्वाइन Sindh Rangers और आप सर्च कीजिए, आपके पास जो फर्स्ट वेबसाइट आएगी ज्वाइन पाकिस्तान रेंजर सिंध, आपने इस पर क्लिक करना है और थोड़ा सा वेट करने के बाद आपके पास कुछ इस तरह से ऑफिशियल जो वेबसाइट है Sindh Rangers की रिक्रूटमेंट की ओपन होकर आ जाएगी। आपने थोड़ा सा नीचे आना, यहाँ पर चार किस्म के ऑप्शंस हैं। फर्स्ट है एडवर्टाइजमेंट, सेकंड है इंस्ट्रक्शंस, नंबर तीन पर है अप्लाई now and number चार पर है प्रिंट रजिस्ट्रेशन फॉर्म। यहाँ पर सबसे पहले आपने एडवर्टाइजमेंट पर क्लिक करना है, थोड़ा सा वेट करना है तो आपके पास कुछ इस तरह से एडवर्टाइजमेंट आएगी जिसे आपने अच्छे से डाउनलोड कर लेना है, जो कि ऑटो ही डाउनलोड हो जाएगी। आपने अच्छे से रीड कर लेना है इसे और इसे आप जूम भी कर सकते हो, जितना चाहे जूम करके अच्छे से आप कंप्लीट तौर पर इसे देख सकते हो। मैं आपको इसे थोड़ा सा रीड करके बताता हूँ, उसके बाद में हम अप्लाई करना सीखते हैं। तो कैंडिडेट्स इसमें जो पोस्ट है वो है सब इंस्पेक्टर की जनरल Duty की पोस्ट है, रिलीजियस टीचर की पोस्ट है, हवलदार जनरल Duty की पोस्ट है, नायक जनरल Duty की पोस्ट है। ये जनरल Duty क्या होता है, जीडी होता है, और इसमें सिपाही जनरल Duty की पोस्ट है, ये भी जीडी होता है। अच्छा, ऐसे ही है जैसे कांस्टेबल आप कह लें, जैसे आर्मी का सोल्जर होता है, जैसे एएसएफ में कॉर्पोरल होता है, डिफरेंट जो डिपार्टमेंट हैं उनके जो सिपाही उन्हें डिफरेंट नेम से पुकारा जाता है, बिल्कुल ऐसे जनरल Duty बोलते हैं। इसमें जो सीरियल नंबर एफ पर पोस्ट है सिपाही कुक की है, सिपाही मेस वेटर के, इस तरह डिफरेंट अनदर जो लो क्राइटेरिया की पोस्ट हैं जिनमें दर्जा चहारम की पोस्ट हैं वो काफ़ी ज़्यादा इसमें शामिल की, जिसमें वॉशरमैन है, कारपेंटर है, इलेक्ट्रीशियन है, प्लम्बर है, बार्बर है, जिनमें आपकी तालीम जो है वो रिक्वायर्ड नहीं होती। और इसमें पूरे पाकिस्तान से आप जहाँ से भी आप अप्लाई कर सकते हैं। इसमें आप अप्लाई कैसे करोगे वो आपने Online Registration करना होगी। मैं आपको इसी वीडियो में लास्ट में बताऊंगा आपने कैसे Online Registration करनी है। Link दूंगा आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में। जैसे आप उस Link पर क्लिक करोगे आपके पास कुछ इस तरह से जो रजिस्ट्रेशन फॉर्म है वो ओपन हो गया, जो कि आपको अभी बताऊंगा आपने उसमें क्या क्या पुट करना है। अच्छा, बताने की जो बातें हैं वो आप पहले सुन लो कि आपने सबसे पहले करनी है ख़ुद की Online Registration, जो कि आप इस Link से करोगे, जो कि आपको अभी बताऊंगा। जो कि रजिस्ट्रेशन का जो प्रोसेस है वो तीन डेट से स्टार्ट होगा और 18 मई तक जारी रहेगा।
जो कैंडिडेट्स इसमें रजिस्ट्रेशन करेंगे उन्हें शॉर्टलिस्ट किया जाएगा और जो कैंडिडेट्स शॉर्टलिस्ट होंगे उन्हें एसएमएस किए जाएंगे। जो एसएमएस किए जाएंगे वो Sindh Rangers के नंबर से किए जाएंगे और आपको जो वहाँ पर जब मैसेज आएगा ना आपके मोबाइल में तो जो ऊपर नंबर जिस जगह पर लिखा होता है ना वहाँ पर Sindh Rangers लिखा गया होगा या ये बताया गया होगा कि ये मैसेज Sindh Rangers की जानिब से किया जा रहा है। आपने ऐसे मोबाइल नंबर का इंतखाब करना होगा जो कि 24 घंटे ऑन रहता है। और जब आप ऐसे शॉर्टलिस्ट होते हो तो यहाँ पर नीचे एक टेबल दिया गया, आप इन टेबल में देखो जो भी लोकेशंस हैं, पंजाब की हैं, खैबर पख्तूनख्वा की हैं, सिंध की हैं, बलूचिस्तान की हैं, यानी पूरे पाकिस्तान की जो भी यहाँ पर लोकेशन बताएगी, आपके नियरेस्ट गुजरांवाला है, मुल्तान है, रहीम यार खान, मंडी बहाउद्दीन है, जो भी है यहाँ पर से अपनी लोकेशन देखो, जहाँ पर भी आप इजीली पहुँच सकते हो, इन डेट्स में आपने जाना होगा। खैबर पख्तूनख्वा वाले इन डेट्स में जाएंगे, सिंध वाले इन डेट्स में इस जगह पर जाएंगे, बिल्कुल ऐसे ही जो बलूचिस्तान वाले हैं वो इन डेट्स में इस जगह पर जाएंगे। यानी आपने ज-, आ, जब आप शॉर्टलिस्ट हो जाओगे, जब आपको Sindh Rangers की जानिब से मैसेज आएगा Online Apply करने के बाद, कुछ दिनों के बाद आपको मैसेज आएगा, तो आपने इन डेट्स को इन मकामात पर जाना होगा। ओके, पंजाब वाले इन मकामात पर जाएंगे और इन डेट्स को जाएंगे, खैबर पख्तूनख्वा वाले इन जगह पर जाएंगे इन डेट्स को, इसी तरह सिंध और बलूचिस्तान वाले। अभी बात रही कि आप तो जाएंगे इन लोकेशंस में, आपने साथ क्या क्या लेके जाना है। आपने ऑल ओरिजिनल डॉक्यूमेंट साथ लेके जाने हैं और पीटी शूज़ पहन के जाने हैं और लिखने का सामान साथ लेके जाना है और थोड़े से पैसे खाने पीने के लिए भी आपने साथ लेके जाने हैं। किराया वगैरह वहाँ पर आपने खुद जो है वो लगा के जाना है, कोई भी आपको किसी तरह का अलाउंस नहीं वो देंगे कि आप यहाँ पर आए हो तो ये लो भाई इतने पैसे, ऐसा कुछ भी नहीं होगा। वहाँ पर आपके कुछ फिजिकल टेस्ट होंगे, आपके डॉक्यूमेंट्स की वेरिफिकेशन होंगी, आपके इनिशियल मेडिकल होंगे, यानी आपको थोड़ा बहुत जांचा जाएगा, आपके रिटन टेस्ट होंगे। अच्छा, इसके रिटन टेस्ट में बहुत ज़्यादा टफ नहीं होता, इसके रिटन टेस्ट बहुत ही आसान होता है। जो भी आपने मैट्रिक तक पढ़ा या आपने 8 जमात तक पढ़ा, जिस भी लेवल की आपकी पोस्ट होगी, जो उसकी क्वालिफिकेशन से रिक्वायर्ड है, उसी में से ही आपका टेस्ट आएगा। बाहर से कुछ भी नहीं होगा, सिंपल से क्वेश्चंस होंगे, इंशाल्लाह आपको पहले से ही मालूम होंगे। अगर नहीं मालूम तो इसी चैनल की जो वीडियोज़ हैं उनमें से सर्च करो 1400 एम सी क्यूज़, उन 1400 एम सी क्यूज़ को एक बार रीड कर लो, इंशाल्लाह आपका टेस्ट क्लियर हो जाएगा। और अभी चलते हैं और अप्लाई करना सीखते हैं। इसमें और कुछ बताने को कुछ भी नहीं। अच्छा, इसमें क्राइटेरिया आप देख लो, अप्लाई से पहले इसका क्राइटेरिया देख लो कि सब इंस्पेक्टर के लिए ये मिनिमम जो एजुकेशन है वो एफ एफ एस सी और इक्विवेलेंट है। इक्विवेलेंट से मुराद ये होता है कि अगर आपने डी आई किया है, अगर आपने आई कॉम किया है, फिर भी आप यानी इक्विवेलेंट जो भी आपकी 12 पास की डिग्री है वो इक्विवेलेंट ही होती है। तो ऐसे में अगर आपकी कोई भी क्वालिफिकेशन है आप सब इंस्पेक्टर के लिए अप्लाई कर सकते हो। रिलीजियस टीचर के लिए आपका मैट्रिक और फाजिल फारिग दरस निज़ामी और किसी रिकॉग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी से आपका होना चाहिए, किसी रिकॉग्नाइज्ड इंस्टीट्यूट से आपका होना चाहिए, तो फिर आप अप्लाई कर सकते हो। हवलदार और नायक जनरल Duty के लिए आपकी मैट्रिक क्वालिफिकेशन होनी चाहिए। सिपाही के लिए आप 8 जमात पास हों। इसी तरह जो अनदर मैंने पोस्ट बताई, washerman, carpenter, electrician, plumber, barber, saddler, इन सब के लिए भी आप अगर 5 जमात पास हो, यहाँ पर अगर आप अनपढ़ भी हो तो फिर भी आप अप्लाई कर सकते हो।
इसके अलावा इनकी जो Salary होती है ना, वो अगर आप सब इंस्पेक्टर के लिए अप्लाई करोगे तकरीबन 50 प्लस होगी, अगर रिलीजियस टीचर के लिए रिलीजियस टीचर के लिए होगे तो आपकी 45 प्लस होगी। इसमें अगर आप हवलदार के लिए अप्लाई करते हो 40 प्लस होगी, अगर आप सिपाही के लिए हो तो आपकी 35 प्लस होगी। आपके जो अलाउंस वगैरह होते हैं ना खाने पीने के, वो आपको Salary के साथ ही मिल जाते हैं, आपको खुद ही मैनेज करना होता है। इसमें कुछ इस तरह का सेटअप होता है। और इसके जो फिजिकल स्टैंडर्ड्स हैं, आपकी हाइट मिनिमम जो होनी चाहिए वो पाँच फुट छः इंच यानी पाँच फुट छः इंच, और जो कि फाइनल सिलेक्शन में अगर आप थोड़े लंबे होंगे तो आपको प्रेफर किया जाएगा। और चेस्ट आपकी होनी चाहिए तैंतीस इंच और इंक्लूडिंग इसमें डेढ़ इंच एक्सपेंशन भी होना चाहिए, यानी अगर आपकी चेस्ट है तकरीबन बत्तीस और इसमें तैंतीस आपका फैलाव बनता है, या अगर आपकी तैंतीस है और डेढ़ इंच इजाफी फैलाव तो आपके एंटर होने के चांसेस और भी ज़्यादा हो जाएंगे। आपका जो वेट होगा वो बॉडी मास इंडेक्स के इक्वल होना चाहिए, यानी आप खुद का बीएमआई भी बीएमआई टाइप करके आप गूगल में सर्च कीजिए, वहाँ पर खुद की हाइट लिखें, वेट लिखें, सब कुछ वो आपको बताएगा कि आपका वेट बिल्कुल इक्वल है कि नहीं। तो यहाँ पर आपका इनिशियल फाइनल मेडिकल एग्जामिनेशंस भी होंगे, जो कि तकरीबन आपकी कंप्लीट बॉडी को देखा जाता है, तमाम हड्डियों को देखा जाता है, अच्छे से आपके एक्सरेज, आपकी अल्ट्रासाउंड सब कुछ करके आपको कंप्लीट अच्छे से जांचा जाता है कि आप में कोई भी किसी किस्म का फॉल्ट ना हो, कोई भी ऐसी बीमारी ना हो जो कि किसी साथ वाले कैंडिडेट जो कि साथ में ट्रेनिंग करेगा, Duty करेगा, उसे ना लग जाए। इसलिए तकरीबन मुकम्मल शफाफियत से इसका इंतज़ाम मौजूद होता है। तो इसमें और भी कुछ बताने को यहाँ पर आप देख सकते हो कि फ़िज़िकल टेस्ट के लिए आपने पीटी शूज़ पहन के जाने, इन कैटेगरीज के बारे में बताया गया। और रिटन टेस्ट के लिए आपने साथ जो लिखने का सामान है वो लेके आना है। इसके बाद साइकोलॉजिस्ट टेस्ट यानी इंटरव्यूज़ के लिए आप शॉर्टलिस्ट जो होंगे कैंडिडेट उन्हें बुलाया जाएगा। इसके अलावा फाइनल सिलेक्शन में आपको मेरिट पर हेडक्वार्टर Sindh Rangers कराची में जाना होगा, वहाँ पर आपका मेरिट बनेगा क्राइटेरिया, और आपके नियरेस्ट जो भी सिलेक्शन सेंटर्स हैं वहाँ पर ही आपके इंटरव्यू होंगे और आपको कॉल लेटर जारी कर दिया जाएगा। इसके अलावा यहाँ पर बीपीएस बताएगा जिसके हिसाब से इन्हें Salary मिलेगी। इंशाल्लाह अच्छा Salary पैकेज होगा। और अभी चलते हैं और अप्लाई करना सीखते हैं। जो ये वेबसाइट बताएगी इस वेबसाइट पर क्लिक करते हैं, जो कि लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दूंगा। और ये तो हमारे पास ऑफिशियल वेबसाइट ही आ चुकी है। यहाँ पर नंबर तीन पर ऑप्शन है अप्लाई नाउ, आपने इस ऑप्शन पर क्लिक करना है और थोड़ा सा वेट करना है। आपके पास कुछ इस तरह से रजिस्ट्रेशन फॉर्म आएगा जिसे हम अभी सीखते हैं। तो इसे थोड़ा नीचे कर लेते हैं। यहाँ पर आपने सबसे पहले अप्लाई फॉर दी पोस्ट, यहाँ पर आपने क्लिक करना है। जिस भी पोस्ट पर आप अप्लाई करना चाहते हो, जो भी क्राइटेरिया आप आपसे मैच होता है, जो भी आप पढ़े लिखे हो, जितनी आपकी क्वालिफिकेशन है, जितनी आपकी एज है, आप उसे सिलेक्ट कीजिए। यहाँ पर मैं किसी एक पोस्ट को सिलेक्ट कर लेता हूँ, चूँकि सभी का क्राइटेरिया बिल्कुल सेम ही होने जा रहा है। तो यहाँ पर सिपाही जनरल Duty पर क्लिक करते हैं। थोड़ा सा वेट करने के बाद उसका इस तरह से क्राइटेरिया ओपन होगा। इसमें आपकी हाइट सॉरी आपकी एज लिमिट क्या रखी गई, 18 से 30 साल उम्र की हद है जो कि इकतीस मई 2024 तक रखी गई। इसमें आप आठ जमात पास हों तो आप अप्लाई कर सकते हैं। आपकी जो हाइट होगी वो पाँच फुट छः इंच तक रखी गई।
इसमें यहाँ पर आप खुद का C N I C enter करोगे, डेट ऑफ बर्थ एंटर करोगे, एज एंटर करोगे। यहाँ पर सिलेक्शन सेंटर ऐसे का इंतखाब कीजिए जो कि आपका नियरेस्ट होना चाहिए, यानी यहाँ जहाँ पर आप बिल्कुल ईजीली पहुँच सकते हैं। ओके, और नेक्स्ट यहाँ पर आपका नेम आएगा, फादर नेम, प्रोविंस, आपका सूबा कौन सा, जो भी आपका सूबा है उसका इंतखाब कीजिए। उसके बाद उससे रिलेटेड यहाँ पर डिस्ट्रिक्ट आएंगे, आप उसका इंतखाब कीजिए। जो आपका जेंडर है आप उसका इंतखाब कीजिए। चूँकि ये ओनली मेल के लिए जॉब है तो मेल ही अप्लाई कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर आपकी हाइट आएगी, जो भी हाइट है उसका इंतखाब कीजिए। अगर आपकी हाइट ज़्यादा है तो आपके एंटर होने के चांसेस और भी ज़्यादा हो जाएंगे। अगर आप मुस्लिम है, रिलीजन में मुस्लिम लिखें, यहाँ पर स्टेटस आएगा, सिंगल है, मैरिड है। यहाँ पर आपका मेलिंग एड्रेस आएगा, ऐसा एड्रेस लिखिए और ऐसा एड्रेस परमानेंट में लिखिए जो कि आपका परफेक्ट एड्रेस हो। अगर आपका मेलिंग एड्रेस और परमानेंट एड्रेस डिफरेंट है, यानी अगर आप रेंट पर रहते हैं तो आपका डिफरेंट होगा। आप मेलिंग में और लिखो और परमानेंट में और लिखो। अगर आपका दोनों एक ही है, आपका वही पता है, तो आप दोनों में एक ही लिखिएगा। यहाँ पर आपका मोबाइल नंबर आएगा जो कि 92 से आपने स्टार्ट करना है, जो कि पहले से होगा, जिसमें आपको एसएमएस किए जाएंगे, जो कि किसी दूसरे नंबर पर, दूसरे नेटवर्क पर कन्वर्ट नहीं होना चाहिए, जो कि आप 3 से स्टार्ट करोगे और जो भी आपका नंबर है आप इस तरह से लिख दीजिएगा। यहाँ पर आपने 0 से स्टार्ट नहीं करना। यहाँ पर एक सेकंड नंबर आएगा जो कि 24 घंटे ऑन रहते हैं, वही उस जैसा ही नंबर जो कि जिसमें आपको कॉल की जाए या आपको आगाही दी जाए आपके लेटर से रिलेटेड, तो आपने इस जगह पर लिखना होगा। नेक्स्ट आपकी हाईएस्ट क्वालिफिकेशन आएगी, जो भी आपकी लास्ट डिग्री है, जो भी डिग्री है आपने एफएससी की है, जो भी एमए बीए जो भी आपने पढ़ा है, आप उससे यहाँ पर हाईएस्ट क्वालिफिकेशन लिख सकते हैं। उसमें आपके जो मार्क्स ऑब्टेन हैं, आपके टोटल मार्क्स हैं, आपकी परसेंटेज है, आपके टेक्निकल डिप्लोमास, अगर आपने कोई भी एक भी डिप्लोमा छोटा से छोटा भी किया तो आप उसका इंतखाब यहाँ पर कर सकते हैं। अगर आप पहले कोई काम करते रहे तो अगर आप में उसमें महारत है या आप ऐसी पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हो जिसमें इन ट्रेड्स की ज़रूरत है तो आप उसका इंतखाब कर सकते हैं, और दूसरों के लिए नहीं। अगर आप इन ट्रेड से रिलेटेड हैं तो आप इसका इंतखाब कर सकते हैं, नहीं तो आप ये खाना को छोड़ सकते हैं। इसके बाद अगर आप में कुछ स्पेशल महारत है तो आप यहाँ पर से कोई भी इंतखाब कर सकते हैं, नहीं तो आप छोड़ सकते हैं। नेक्स्ट यहाँ पर आप जाएंगे तो आप लिख सकते हैं कि आपके वालिद पाकिस्तान रेंजर सिंध के हाजिर सर्विस मुलाजम थे या साबका मुलाजम थे। आप येस और नो में से येस और नो का इंतखाब कर सकते हैं। और अगर आप येस करेंगे तो आपको अनदर क्राइटेरिया भी पुट करना पड़ेगा, उनका Rank क्या था, उनका रजिस्ट्रेशन नंबर क्या था, उनका प्रेजेंट स्टेटस क्या है। इसके अलावा क्या आप इस वक्त पाकिस्तान रेंजर सिंध में खिदमत सर अंजाम दे रहे हैं, तो आ, अगर आप छोटी पोस्ट पर हैं, अगर आप बड़ी पोस्ट के लिए अप्लाई करें तो यहाँ पर आपने येस और नो का इंतखाब करना होगा। अगर आप येस करोगे तो आपको अनदर क्राइटेरिया पुट करना पड़ेगा, नहीं तो आप नो का इंतखाब कर सकते हैं। जब आप ऑल डिटेल्स को अच्छे से पुट कीजिए, चूँकि मैंने पुट नहीं किया, अपना नेम नहीं लिखा, सब कुछ नहीं लिखा, चूँकि यूट्यूब पर अलाउ नहीं, अगर अलाउ होता तो मैं लाजमी तौर पर लिखता। जब आप ऑल डिटेल्स को पुट कर लोगे, आपने सबमिट वाली ऑप्शन पर क्लिक करना है। जो भी आपके पास डिटेल्स आएंगे, रजिस्ट्रेशन नंबर आएगा, उसे आपने संभाल लेना है। अगर आपके पास वो मिस हो जाता है तो आपने इसी ऑफिशियल वेबसाइट में आना है, यहाँ पर जो लास्ट ऑप्शन है प्रिंट रजिस्ट्रेशन फॉर्म, आपने इस पर क्लिक करना है।
थोड़ा सा वेट करना है, यहाँ तो आपको रोल नंबर जो मिला आप उसे भी क्लिक कर सकते हो, यहाँ पर टाइप करके सबमिट कर सकते हो, या आप खुद का C N I C enter करके सबमिट कर सकते हो। तो आपकी डिटेल आपके पास आएंगी कि आप शॉर्टलिस्ट हुए कि नहीं, आपके नेक्स्ट प्रोसेस क्या है, सब कुछ डिटेल आप प्रिंट कैंडिडेट स्लिप पर यहाँ पर क्लिक करके मालूम कर सकते हैं। तो कैंडिडेट्स मज़ीद बताने के लिए अभी कुछ भी नहीं रहा, इंशाल्लाह जो भी डिटेल मज़ीद होंगी आपको इसी चैनल से गाइड की जाएंगी। अगर आपका कोई भी क्वेश्चन है तो आप इसी वीडियो के कॉमेंट में मुझसे पूछ भी सकते हैं। और मिलते हैं इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।